नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है विश्णुदत और आज हैं हम सेशन नमबर थी में उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और थैंक यू सो मच अगीन पर जॉइनिंग इस क्लास तो सबसे पहले जैसा कि हम हमेशा बात करते हैं कि आज का एजेंडा क्या रहने है तो एजेंडा तो फिर से बहुत ही ज्यादा सिंपल है शायद आज भी हम ज्यादा टेक्निकल बात ना करें लेकिन आज हम कुछ अंग्रेजी भाशा की टर्म्स सीखेंगे क्योंकि वह इंपॉर्टेंट है क्यों इंपॉर्टेंट है ये भी मैं आपको बताऊंगा लेकि इन सबसे पहले डिसकस करते हैं कि एजेंडा क्या है एजेंडा है कि दो कंप्यूटर्स आपस में मैसेज अगर भेजना चाहते हैं तो हम सारे लोग मिलके सोचेंगे कि दो कंप्यूटर्स आपस में मैसेज कैसे भेज सकते हैं उनको क्या-क्या चाहिए होगा अगर उन्हें message send करने हैं तो, बहुती simple सी बात है, यह करेंगे आज हम, इसके अलावा हम लोग देखेंगे कि किस example से हमें यह बहतर समझ में आएगा कि दो computer आपस में message कैसे भेज सकते हैं, और आप जानके यह हैरान रहे जाएंगे, कि जो हमारी postal office service है, वो काफी ज्यादा हद तक similarly काम करती है, जैसे कि दो computer आपस में message send करते हैं, right, for example, अगर post office service में होता क्या है, भई आप एक letter लिखते हैं और भेज देते हैं, right, अपने nearest box post office में जाके छोड़ देते हैं, या फिर वो छोटा सा जो red color का box होता है, उसमें डाल देते हैं, और वो आपके message को deliver कर देते हैं, अब यह क काफी ज़्यादा मिलती जुलती है, अगर आपको ये समझ में आ गई, तो believe me, आप दो computer आपस में message कैसे भेजते हैं, ये भी समझ जाएंगे, ठीक है, फिर हम क्या करेंगे, इस postal office service को थोड़ा सा break करने की कोशिश करेंगे, अच्छा break क्यों करते हैं, ये भी मैं आपको बत करते हैं, वो भी add करेंगे, ठीक है, तो आप अपने notes में, maybe आप जब भी वीडियो देखें बाद में, उन terms को add कर लीजे, क्योंकि उन terms को बार-बार इस्तमाल किया जाएगा, ठीक है, having said that, let's move to our first board, जहां पर हम कल वाले board से ही शुरू कर रहे हैं, हाला कि कल इसका discussion छोट था, तो हम क्या करने वाले हैं, आज हमारे पास दो laptop है, right, और ये हैं, आप में से ये कोई भी एक इनसान हो सकता है, let's take an example, मान कर देखिए कि हमारे पास Ajay है, Ajay Dvivedi जी, right, हमने क्या किया है, Mr. Ajay को सोचने पर मजबूर कर दिया है, और इनको कुछ नहीं पता है networking का, मान कर देखिए, इनको नहीं पता है कि दो computer कैसे काम करते हैं, हम तो बस ये बोल रहे हैं, कि Mr. Ajay जी जो है, ये आज हम सभी लोगों के साथ ये सोचेंगे, in fact, आप सभी को सोचना चाहिए, कि अगर दो computer को एक दूसरे से बात करनी है, तो वो किस प्रकार से करेंगे, या कैसे करेंगे, ठीक है, तो करते हैं brainstorming, अच्छा, ये जो मैंने word use किया है brainstorming, इसका मतलब सिर्फ इतना सा ही होता है, कि अगर आप कुछ लोगों को एक room में छोड़ दो, और believe me, आज हम सारे के सारे लोग मिले हुए, तो एक software की वजए से हम सारे के सारे एक room में ही है, और अगर ह उस discussion के दौरान, और वो discussion काफी ज़्यादा important रहे, तो हम ऐसे discussions को बोलते है brainstorming, तो ये term याद कर लीजिए, अगर आप आएंगे corporate world में, तो इस term को बहुत ज़्यादा use किया जाता है, क्योंकि यहाँ पर अधिकतर लोग कुछ नो कुछ solution ढूंड रहे होते हैं, तो आपस मे brainstorming बहुत होती है, आपस में exchange of ideas बहुत होते हैं, एक table पर कि चारो तरफ बैटके, लोग ideas share करते हैं, और उससे कुछ बना लेते हैं, उसी को हम brainstorming मोगते हैं, अब अगर मैं बात करूँ, कि वही हम भी आज brainstorming ही करना चाहते हैं, लेकिन किस topic पर करना चाहते हैं, हमारा topic रहन हैं, तो आपको बताऊंगा ही, बताऊंगा कि कहां से start करेंगे, लेकिन अगर आपके दिमांग में भी कुछ आता है कि यार नहीं, ऐसा भी होना चाहिए था, तो भी आप अपना hand raise करके, इस discussion का, इस brainstorming का part बन सकते हैं, okay, having said that, let's start the discussion, अब बात आती है कि अगर laptop A, laptop B से बा सबसे important जो use है, right, इस networking का, वो यह हो सकता है कि आप अपनी जो files है, right, वो laptop A से निकालें, अच्छा, मुझे नहीं पता कि laptop A और laptop B कितनी दूर है, हो सकता है 100 meter की दूरी पर है, हो सकता है 1000 meter की दूरी पर है, लेकिन हमें तो ऐसा system बनाना है, कि दूरी matter ही ना करें, अगर वो pass में है, तब भी मैं system, तब भी मैं भेजबाऊं files, और अगर वो बहुत दूर भी है, तब भी मुझे file भेजने में कोई भी issue नहीं होना चाहिए, ठीक है, अच्छा, यह हो सकता है files, और क्या हो सकता है, और यह भी हो सकता है कि अगर Mr. Ajay जी ने अपने laptop पर एक application install कर लिया ह जिसका नाम WhatsApp application है, तो Ajay जी यह भी कर सकते हैं कि हाई लिखे हैं उस application पर और वो यहां से निकल कर laptop भी पर पहुंच जाए, तो हमें यह देखना होगा कि हम भेजना क्या चाहते हैं पहले, और हम इसको compare भी करेंगे कि अगर दो human being आपस में बात करते हैं, दो इनसान आपस म अगर वो दोनों आसपास ही हैं कहीं पर, तो सीधी सी बात है कि यह exchange क्या कर रहे हैं, यह exchange कर रहे हैं sound waves, sound waves का मतलब क्या है, कि आपके मुह से आवाज निकली, वो इस air में travel की और पहुंच गई यहां पर, but computers के case में sound waves नहीं जा रहे हैं, right, computers के case में तो files और यह messages जो भी high and hello हैं, वो जा रहे हैं, लेकिन हमने कल की class में एक important concept पढ़ा था, कल की class में हमने पढ़ा था, कि computers को आपके files, आपके messages से कोई भी मतलब नहीं है, computer को यह सारी की सारी चीज़े, ones and zeros की form में नजर आती हैं, यह आप सभी को कल पता लग गया था, इसका मतलब अगर यह file भी है, चाहें आपने कितना मर्ज़ी इस file में कुछ भी लिखा हुआ है बड़ा, computer को तो वो उसमें ones and zeros ही नजर आते हैं, अगर आपने यह high भी लिखा है, तो basically क्या हो रहा होगा, h के corresponding या h की जगा पर हम सभी ने देखा था कल की one zero की जो एक sequence होता है, वो लिखा हुआ होता है, ह computer को तो यह ones and zeros ही दिखेंगे, computer actual में यकीन कीजिए, इन ones and zeros को ही भेज रहा होगा, अगर यह file की बात आएगी, तो उसमें बहुत सारे ones and zeros की sequence होंगे, अगर यह high है, तो उसमें थोड़ा सा कम sequence वाले ones and zeros होंगे, अच्छा, अगर मैं आपको बताओं, तो हम इस single one या zero को ब बात कर लीजिए, हमने दो टम बढ़ी है, एक तो जो आप company join करेंगे बाद में कहीं पर भी, उसमें जो बहुत जादा यूज होती है, वो होती है brainstorming, मेरे ख्याल से सबको सांग में आ गई है, आज हम दूसरी टम की जो बात कर रहे हैं, वो है कि यह जो one and zero है, इनको बोलते हैं, इनको बोलते हैं bit, जैसे बही एक अगर मैं बोलूँ यह one है, जो computer को समझ में आता है, तो हम बोलेंगे कि यह one bit है, zero भी एक bit है, लेकिन जब यह आपस में मिल गए है, एक sequence बन गया है, तो हम बोलते हैं कि यह हैं हमारे bits, it is as simple as that, bit अगर एक है, bits अगर काफी सारे है, ठीक है, और हमने क्या किया हुआ है, जैसे हमने समान को measure करने के लिए units बनाई है, for example, मैं बोलता हूँ कि आपको बजार में जाकर sugar खरीद के लानी है, तो आप सबसे पहले बोलेंगे, भाईया, यह तो बता दो, कितने kilo खरीद कर लाओ, आधा kilo, एक kilo, या फिर 500 gram, आप बत जी है, चाहे आप बैंगलॉर में खरीदें, एक kilo sugar, या फिर आप दिल्ली में खरीदें, या फिर आप कश्मीर में खरीदें, राजस्तान में खरीदें, हर जगा पर एक kilo sugar का मतलब, एक kilo sugar ही है, right, सब के पास measure करने के लिए, एक kilo कैसे, कैसे आपको दे पाएंगे, उसको measure क करने के लिए कुछ न कुछ जरूर होगा, ठीक है, इसी लिए ये जो units होती है, ये बहुत important होती है, kilogram हुई, आप बोलते हैं कि बहुत सुबर सुबर दोड़ लगाने गया, तो मैं पूछोंगा कितनी दोड़ लगाई, कुछ लोग बोलेंगे तो बहुत सौ मेटर दोड़ ये measure तो करना आना ची है, कि हमने ये तो बोल दिया बड़े आराम से, कि laptop, AC, laptop भी पर bits जा रहे हैं, कितने bits जा रहे हैं, आप अगर बोलोगे 4 जा रहे हैं, पांच जा रहे हैं, तभी तो कुछ मजाएगा, लेकिन फिर भी हमने कुछ units बनाना जरूरी समझा, ताकि सारे ल अगर बोलता हूं कि हमने जब 8 bits के group को देखा, मान लीजिए ये 8 bits का कोई भी group है, ये हो गए यहां से यहां तक 4 और ये हो गए यहां से यहां तक 4, तो हमने इसको बोला कि अब हम इसको bits नहीं बोलेंगे, हम इसको एक नए नाम से जानेंगे, अगर मेरे पास 8 bits हैं, तो म मैं उनको बोलूँगा कि भाईया, ये एक byte हो गया है, एक byte का मतलब जो है, वो हो गया है, 8 bits, it is as simple as that, ठीक है, अचा बात आई कि भाई, अगर एक kilobyte है, तो उसमें क्या होगा, तो उसमें actual में 1024 bits होते हैं, right, sorry, bytes होते हैं, तो आज की rate में तो आप सिर्फ इतने ही याद कर लेजिए, हम gigabyte की भी बात करेंगे, terabyte की भी बात करेंगे, लेकिन मुझे आज जो intention है, वो आपको confuse करने का नहीं है, in fact मैं तो बोलता हूँ कि आज आप सिर्फ 1 byte is equal to 8 bits होते हैं, सिर्फ ये ध्यान रखें, हाना, अगर मैं बोल रहा हूँ कि मैंने 200 bytes भेज दी हैं, इस computer से, इस computer की तरफ, कितने bytes करेंगे 200 bytes, तो आपको समझ में आ जाना चाहिए, कि 200 bytes का मतलब होता है, कि 200 bytes जा रहे हैं, और 1 byte के अंदर 8 bit होते हैं, तो आपको समझ में आ जाना चाहिए, कि 1600 bytes इस बंदे ने laptop A से laptop B की तरफ भेज दी हैं, very very simple, right, तो दो terms होई हैं, एक तो bits, एक kilobytes, अगर हम technology की बात करें, और अगर हम technology की बात करें, और अगर हम technology की बात ना करें, तो वह यह है सिर्फ ब्रेंस्टामिंग वर्ट, एक और, right, आगे देखते हैं, आगे की बात क्या है, तो हमें ये तो computer को आपस में बात करनी हैं, तो उनको ones and zeros को भेजना है, right, अब मजे की बात ये है, कि भई, कैसे भेजा जाए उसको, right, ये जो ones and zeros है, ये कैसे जाएंगे, तो हम मान के चलते हैं, कि हमेशा जब भी भेजा जाएगा, शुरुआत में, तो ये जो computer होगा, इस computer से एक wire निकल रहा है, अगर ये laptop पास-पास में है, 100 मीटर दूर है, तो भी मैं एक computer से wire ले सकता हूँ, और दूसरे computer पर wire लगा सकता हूँ, लेकिन अगर ये computer बहुत दूर है, 100 km, 200 km, तब मैं wire को कैसे खिचूँगा, right, एक जगा से wire दूसरी जगा पर कैसे जाएगी, तो भई, ये answer मेरे ख्याल से, अब से 10 class बात जाकर मिलेगा आपको, right, कि ऐसा नहीं है, कि हमें एक computer से, दूसरे computer पर wire खिचनी ही पड़ेगी, अगर ऐसा होगा, तो भी बहुत ही दिक्कत हो जाएगी, right, अगर आपका दोस्त अमेरिका में बेठा हुआ है, तो भई, आप wire कैसे खिचें पर, हम अभी ये मान के चलेंगे, कि ये जो laptop A है और laptop B जो है, ये maybe जदा दूर नहीं है, maybe 100 meter की दूरी पर है, और हमने इन दोनों में एक wire attach कर दिये, कैसी wire होगी, वो भी बताएगे, लेकिन आपको ये जानना ज़रूरी है, कि एक wire में, actual में होता क्या है, अगर आप wire लग तो उसमें है क्या, उसमें कहीं ना कहीं electricity जा रही होगी, इस wire से, तो ये बात तो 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 है, कि wire के अंदर से electricity जा सकती है, या electric current जा सकता है, आप सभी को पता है, अगर यकीन नहीं होता है, तो switch, अपने socket में wire को डालिए, और switch on कीजिए, और wire का एक सिरा पकड़ लीजिए पकड़ोगे तो आपको फोरन पता लग जाने वाला है, और कुछ तो इसके अंदर से जा रहा है, राइट, by the way, experiment करने की ज़रूरत नहीं है, छोटा सा मजाग किया है, लेकिन आप सभी को ये पता होना चाहिए, कि electric current पास करता है एक wire में से, और basically इस wire को हम copper wire भी बोलते है राइट, very very simple, अब आप ये सोच रहे होंगे कि यार हमें भेजने तो ये ones and zeros हैं, laptop A से laptop B में, और हमने जो wire connect की है, वो लेके जा सकती है, सिर्फ electric signal, तो ऐसा कैसे possible है, कि ये जो हमारे ones and zeros हैं, ये laptop A से laptop B की तरफ पहुँच जाएं, very very interesting, राइट, अच्छा, ये बहुत important है इस बात को समझना, कि अगर राहूल और अंजली आपस में बात कर रहे हैं, और इन दोनों के बीच का distance मान के देखिए 10 meter है, तो आपको ये फॉरण समझ में आ जाएगा, कि जो राहूल के मुह से निकल रहा है, वो है अवाद, या जिसको हम sound बोलते हैं, ये sound अपने आप स नहीं जा सकता है, इसको चलने के लिए किसी ना किसी सहारे की जरुरत है, और वो सहारा basically है हमारे इस case में air, अगर ये air नहीं होगी राहूल और अंजली के बीच में, तो राहूल ने जो भी बोला है, अवास की form में, sound की form में, वो travel कर ही नहीं सकता है इस air पर, right, air के बिना, इसका मतलब अगर मैं थोड़ा सा इसको technology की term में समझाओं, तो मैं ये बोल सकता हूँ, एक simple line, कि जो sound है, उसको चलने के लिए एक medium की जरुरत होती है, और वो जो medium है, वो है actually हमारा sound wave, sorry, जो medium है, वो है हमारा air, अगर air नहीं है राहूल और अंजली के बीच में, राहूल कितना भी चीक कर बात करें, it means that अगर आप चांद पर पहुंच जाएं, जहां पर हवा जो है, वो बिलकुल काम है, ना के बराबर है, तो वहां पर आपका बात करना मुश्किल हो जाएगा, चाहिए एक मीटर दूर खड़े हुए या दस मीटर दूर खड़े हैं, आप बात नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वहां पर हवा नहीं है, it means that अगर दो इंसानों को आपसे में बात करनी है, तो उनके बीच में air नाम का एक medium होना चाहिए, अगर आप air निकाल दोगे उनके बीच से तो बात नहीं कर सकते हैं, right, similarly, अगर मैं बात करूं कि भी laptop A से निकल कर electric wire, या फिर आप बोल सकते हैं, copper की एक wire लगा दी हमने इन दोनों के पीच में, अब धिक्कत वाली बात यह है कि laptop A से जो निकलेगा, वो sound wave नहीं है, वो electric current नहीं है, वो क्या है, वो तो bits हैं हमारे, ones and zeros, अब उन bits को हम laptop B में कैसे पहुँचाएंगे, यह बहुत ही interesting बात है right, तो भही किसी शांदार इंसान ने, समझदार इंसान ने इसका भी तोड़ निकाला, और अजे जी यह सारी की सारी बाते सोच रहे हैं, कि अगर हमें दो computer में बात करानी हैं, तो इनको पता है, कि भही जो बाहर निकलेगा laptop A से, वो ones and zeros निकलेगा, और अगर मेरे को laptop B तक इनको पहुचाना है, तो मेरे पास कोई ना कोई medium होना चाहिए, just like अगर दो इनसान बात करते हैं, उनके बीच में air होती है, दो laptop अगर बात करते हैं, तो उनके बीच में कुछ ना कुछ medium होना चाहिए, तो इन्होंने सोचा, कि मैं electric wire लगा देता हूँ, copper की wire, अब यह यह सोच रहे हैं कि once and zeros इस copper की wire पर कैसे जाएंगे, क्योंकि copper की wire पर तो electric current जाता है, तो उन्होंने मान कर देखिए, कुछ ऐसा सोच लिया होगा, कि अगर मैं electric wire में current या फिर voltage, हम electronics में जाना या electrical science में जाना पसंद नहीं करेंगे, मेरी भी knowledge थोड़ी limited ही है वहाँ पर, ठीक ह लेकिन अगर आपको लगता है कि थोड़ा पढ़ना चाहिए, तो जरूर पढ़िए, मैं आपको सिर्फ इतना बोलना चाहता हूं कि इस wire के ऊपर, आजे जी ने स्कीम मनाई, कि अगर laptop A1 भेजना चाहता है, तो मैं क्या करूंगा, इस में current भेज़ूंगा, ठीक है, कितने amp current मान कर देखिए, 5 ampere का मैं current भेज देता हूं, अचा ampere किया है, या फिर ये current को नापने के लिए एक unit है, जैसे kilometer है, distance को नापने के लिए, वैसी ampere को नापने, current को नापने के लिए एक unit है, तो इन्होंना बोला कि अगर मैं 5 ampere भेज रहा हूं इस wire के ऊपर, तो इसका मतल मतलब समझो कि मैं एक भेज रहा हूं, और अगर मैं कुछ भेजी नहीं रहा हूं, 0 ampere, तो इसका मतलब समझो कि मैं 0 भेज रहा हूं, बड़ा शानदार काम किया है, Mr. Rajajajee, क्योंकि अब आप देखिए, कि अगर electric current flow कर रहा है, तो इसका मतलब है, एक भेजा, अगर electric current flow न चाहता है, तो भई 1 तो कैसे भेज हूं है, राइट, 1 होता क्या है, दिखता कैसा है, मुझे नहीं पता, हाँ, उसका symbol पता है, कि भई 1 ये है, तो इन्होंने का, लेकिन मुझे ये पता है, कि electric wire में current जा सकता है, तो मैं ये बोलता हूं कि अगर मैं 5 ampere यहां से यहां भेज हूंगा, तो Mr. Laptop B, तुम ये समझ लेना, कि भई 1 भेजा है मैंने, तो Laptop B ने का भी, बिल्कुल ठीक है, ऐसा ही करूंगा मैं, और इसलिए इस Laptop A और Laptop B का इस बात पर सहमती बहुत जरूरी है, कि अगर 5 ampere भेजा जा रहा है, तो इसका मतलब है 1, और 0 ampere भेजा ज जाकर बताओगे, कि भहिया, अगर 5 ampere आ रहा है, तो इसका मतलब है 1, 0 ampere आ रहा है, तो इसका मतलब है 0, it is as simple as that, by the way, current की जगे पर voltage भेजी जाती है, अगर real में बात करें, लेकिन ठीक है, हमें इतना नहीं जानना है, इतना अगर पता है, तो भी more than enough है, अभी तक हमने सि ये बात discuss की है, कि what to send, ठीक है, what to send का मतलब है, कि भाई, क्या भेजा जाएगा, अगर 2 computer आपस में बात करेंगे, तो आपको पता है, कि bits भेजे जाएंगे, ठीक है, दूसरी चीज़ हमने बात की, अगर इन bits को भेजना है, एक जगर से दूसरी जगर पर, तो कुछ नो कु मीडियम होना चाहिए, तो हमने मीडियम की बात कर ली, कि भी है, यह एक मीडियम, जिसके उपर हम current भेज सकते हैं, और current की form में, हम अपने bits को भी भेज सकते हैं, it is as simple as that, ठीक है, तीसरी important चीज़ जो है, वो यह है, कि भाई, आपको कहां पर भेजना है, अब ऐसा तो है न हो, हाना, यहां पर मैं मान के देखिए, एक और laptop लगा दूँ, laptop C कर दूँ, फिर यहां पर D कर दूँ, E कर दूँ, and F कर दूँ, जो कि बहुत सारे laptop हो सकते हैं, यहां पर, it is as simple as that, और ऐसा भी possible हो सकता है, कि राहूल और अंजली बात कर रहे हो, यह एक room में हो, और इस room म मैं यह कहना ही पड़ेगा, पहले तो भई दो ही लोग थे, तो जो भी राहूल बोल रहा है, वो अंजली के लिए ही है, लेकिन अगर आब इस room में 10 लोग हो गए हैं, तो आप सोच कर देखिए कि राहूल अंजली से बात कैसे करेगा, उसको यह बोलना पड़ेगा, अंजल होती ही नहीं हो, उसको सुनने की, जनरली लोग ऐसे ही करेंगे, क्योंकि राहूल अंजली से बात कर रहा है, तो हम अपना काम करते हैं, अगर हम से बात करेगा, तो वो हमारा नाम लेगा, इसका मतलब हमें अगर भरे हुए room में किसी एक बंदे से बात कर रही है, तो basically मुझे उसका पहले नाम पुकारना होगा, मुझे बोलना होगा, ये message तुम्हारे लिए है, ठीक है, और अपनी daily life में हम address करने के लिए, किसी को बुलाने के लिए क्या use करते हैं, उसका नाम use करते हैं, it is as simple as that, तो यहाँ पर नाम को छोड़ कर हमने क्या किया, या क्या किया है इसमें network industry में, कि हर एक बंदे का, हर एक laptop का कुछ ना कुछ address होना चाहिए, अगर वो address नहीं है, तो भई हम लोग बात करी नहीं पाएंगे, ठीक है, एक और time use कर रहे हैं, बाद में यही address आपका IP address बनने वाला है, ठीक है, दो चीज़ बहुत simple हो गई है, भई क्या भेजे जाएंगे, ठीक है, कैसे भेजे जाएंगे, क्या medium रहेगा, ये भी पता लग गया है, copper wire, हम basically ones and zeros को भेज सकते हैं, electric current की form में, voltage की form में, तीसरी बात अब आई निकल कर कि कहा पर भेजा जाए, क्योंकि ऐसा तो नहीं है, कि सिर्फ दो ही computer हैं, computers काफी ज्यादा हो सक हैं, तो हमें सारे computer का या तो नाम रखना पड़ेगा, या फिर सारे computer पर हमें actual में कुछ address देना पड़ेगा, daily की life में भी यह होता है, अगर आपको मुझे कोई message भेजना है, right, मैं यहाँ पर Bangalore में हूँ, तो आपने मेरे को decide किया कि मैं letter लिखता हूँ, तो यकीन यह बंदा करनाटका के अंदर Bangalore में रहता है, Bangalore में सर्जापूर में रहता है, और यह इसके घर का address है, पूरा का पूरा, right, address तो होना ही चाहिए, हमारी real life में भी होता है, computer का भी address होना चाहिए, ठीक है, अगर यह address है, तभी यह message जा पाएगा, क्योंकि copper wire तो भई हो सक हो सकता है, कि इस computer से निकल कर कई जगे पर जा रही हो, किस पर भेजना है, ऐसा भी हो सकता है, कि यहाँ पर laptop number C है, और यहाँ पर laptop number D है, आप यह सोच में पढ़ गए होंगे, कि यार मैंने तो कभी देखा ही नहीं, कि एक laptop में से, मैंने एक wire तो निकल कर जाती हुई देख है, और ऐसा बिल्कुल सही भी देखा है आपने, उस पर हम बात करेंगे, लेकिन अभी topic, point of discussion सिर्फ इतना सा है, कि अगर laptop B को option है, कि वो B में भी भेजे, C में भी भेजे, D में भेजे, तो अगर उसने C की तरफ भेजा है, तो उसको बोलना पड़ेगा, कि यह message C पर जाना जो की copper है, तीसरा, कि कहां पर भेजा जा रहा है, address क्या है, as simple as that, right, तो यह कोई भी इंसान सोच सकता है, इसके बारे में, at least इतनी बात है, it is very very simple, right, यह आप में से कोई भी इंसान सोच रहोगा, अब आप सोच रहोंगे कि यार, यह difficult तो नहीं है जादा, तो भाई, difficult तो बिलकुल भी नहीं है, मेरे ख्याल से अगर अब तक का किया हुआ discussion आपको असान लग रहा है, तो पूरी की पूरी computer networking असान ही है, दिक्कत पता है क्या है, दिक्कत यह है, कि लोग यह सोचते हैं कि यार, यह तो समझ में आ जाता है, यह तो हमारी daily life में होता है, लेकिन जो technology है, वो समझ में नहीं आती, मैं आपको यह प्रूव करूँगा अगली दो या तीन classes में, जो भी हम चीज़े पढ़ रहे हैं आपर, exactly same computer networking में करके दिखाएंगे, आपको, और उनको दिखाएंगे भी कि बहिया, कैसे आपके messages move कर रहे हैं, एक जगा से दूसरी जगा पर, ब ठीक है, अच्छा, जैसे कि मैंने आपको बोला था, अभी, कि laptop A से laptop B में message भेजना, राइट, चाहें वो pass हों या दूर हों, वो काफी ज़्यादा similar है हमारा postal office जैसे काम करता है उससे, ठीक है, तो आज अगला आदा घंटा हम postal office में ही गुजारने वाले हैं, और साथ-साथ कुछ terms use करने वाले हैं, और कल या फिर अगले week हम जब भी मिलेंगे, तो आप ये देखकर हैरान रह जाएंगे कि यार, ये तो काफी हद तक similar है, और आप येकिन कीजिए, ये जो computer system बनाया है, या फिर networking बनाई है, ये इंसानों नहीं बनाई है, इंसानों ने देखा कि हम daily life में message कैसे भेशते हैं, और उन्होंने फिर उसी को copy करने की कोशिश की computer world में भी, ठीक है, तो जो अगली analogy रहने वाली है, या अगला जो example आपके सामने में रखने वाला हूं, उसको आप सभी लोगों को ध्यान से समझना है, उसमें जो मैं terms use करने वाला हूं, वो सारी की स terms आपको याद हो जानी चाहिए, ठीक है, क्योंकि terms में बात करना बहुत जरूरी है, तो सबसे पहले हम यही देख लेते हैं कि आज मैं इतना terms terms बार बार क्यों चिला रहा हूं, जैसे कि for example मैंने आपको बोला अभी अभी कि bit क्या होता है, फिर byte के बारे में बताया, यह तो थोड़ी बहुत technical term थी, इसके अलावर मैंने आपको एक common term, एक general भाषा, जो English में हम term use करते हैं, वो होती है brainstorming, यह भी बताया, तो आप से request है कि आप यह कही ना कहीं पर लिखते रहे, इनको दोहराते रहे, ताकि जैसे ही आप बाहर आएंगे, तो यह आप इन शब्दों क को use करना जादा शुरू कर देंगे, अगर आपने इनके बारे में सुना होगा, अच्छा important क्यों है, important यह इसलिए है, कि अभी तो मैं आपको इन शब्दों का इस्तमाल करें बिना भी सिखा सकता हूं, मैं बार-बार once and zeros बोल सकता हूं, मैं बार-बार brainstorming की जगे discussions बोल सकता है, हाना, जॉब लग जाएगी, तो आपको अलग-अलग तरह की customers को deal करना पड़ेगा, वो customer भी हो सकते हैं, या फिर आपको इस company का network बनाना पड़ेगा, और ऐसा हो सकता है कि आपके साथ 10 लोगों की और भी team काम कर रही हो, ठीक है, अब यह जो 10 लोग होंगे, इनको तो network engineering या computer science अच्छे से आती होगी, क्योंकि यह काम कर रहे हैं, तीन-चार साल हो गए इनको करते हुए, और आप वहाँ पर नए-नए पहुंचे हैं, अगर आप हर बात में उनको बोलेंगे कि ones and zeros जा रहे हैं, तो उनको लगेगा, यह पता नहीं क्या बोल रहा है, हलांकि समझ में आएगा, कि इस बंदे को चीजे पता भी हैं, right, technology की term में बात कर रहे हैं, तो और दूसरी चीज यह है कि कुछ चीजे होती हैं, जो आपके दिमाग में, अगर उसका नाम कुछ और है, और दूसरे के बंदे की दिमाग में, उसका नाम कुछ और है, और अगर आप सेम च भाशा अंग्रेजी भी है, for example, अगर मैं आपको यहां पर बैंगलॉर का example दू, तो जिस society में मैं रहता हूं, वहां पर उडिशा के भी लोग हैं, वहां पर रजस्थान के भी लोग हैं, वहां पर कश्मीर से भी लोग हैं, पंजाब से भी हैं, करनाटका के तो हैं हैं, तमिल भाशा हो गई, करनाटकी की करनडा हो गई, पंजाब की पंजाबी भाशा हो गई, और यहां पर अधिकतर हर जगे पर हिंदी भी बुल ली जाती है, तो होगा क्या, अब मान कर देखी कि हर एक राज्य का एक बच्चा पार्क में खिलने आया, आप सोच कर देखो कि अगर इन सभी लोगों को अपनी अपनी भाशा पता है, तो क्या होने वाला है, गड़बड होने वाली है, आपस में कैसे बात करेंगे, तो यहां पर लगबग हर एक बच्चा इंग्लिश बोल नहीं स देख रहे हैं, तो यहां पर छोटे-छोटे बच्चों को भी इंग्लिश भाशा का ग्यान इसलिए हो जाता है, कि अगर नहीं होगा, तो काम चले गई नहीं उनका, आपस में बात करी नहीं पाएंगे, तो यह क्या हो गया, यह हम बोल सकते हैं कि एक स्टेंडर्ड भाशा हो गई, अंग्रेजी या इंग्लिश, जिसमें लोग आपस में बात करेंगे, ऐसा नहीं है कि इनको भाशाएं अपनी नहीं आती हैं, बिलकुल आती हैं, बट एक दूसरे की भाशा समझ में नहीं आती है, तो इन्होंने एक स्टेंडर्ड बना लिया है कि इंग्लिश, इस का मतलब जैसे आप बोलोगे तो उसको वरन समझ में आ जाएगा कि 8-bit की बात कर रहा है, brainstorming का मतलब उसको सेम समझ में आ जाएगा, तो terms इसलिए important है क्योंकि आप अगर बाहर जाकर किसी company बात करेंगे, तो इन्हीं terms को use करके बात करेंगे, तभी दूसरे बंदे को समझ मे आएगा, वरना नहीं आएगा, ठीक है, ये discussion जरूरी था, terms के बारे में, आगे की बात अब ये है कि हम लोग example या analogy देखेंगे, जिसमें ये बात करेंगे कि postal office कैसे काम करता है, और postal office के जरीए हम कुछ terms सिखेंगे, और उन terms को जब हम computer science का actual communication में आपको दिखाऊंगा, दो terms use वहां भी होंगी, having said that, मुझे लगातार बोलते हुए 30 minute हो गए है, अगर आपके दिमाग में कोई भी curious question आ रहा है, या कोई भी question आ रहा है, अगर आपको कुछ चीज इसमें add भी करनी है, तो please आप add कीजिए, क्योंकि ऐसा possible हो सकता है, कि आजे जी, या मैं कुछ भूल ग चीजिए, इसके अलावा अगर आपको ये दिमाग में कुछ भी आ रहा है, तो please आप unmute कीजिए और बोलना शुरू कीजिए, या फिर please hand raise कीजिए और बोलना शुरू कीजिए, शिवम जी ने hand raise किया है, शिवम जी प्लीज आप अपना question पूछिए, या फिर, good morning, sir, good morning, sir, why we use copper wire only, why we use copper wire, मैंने ये नहीं बोला कि हमें सिर्फ copper wire, मैं तो एक example लेकर समझाने ही कोशिश कर रहा हूँ, और येकीन कीजिए कि आज की जो दुनिया है, वो इतनी ज्यादा advance हो गई है, कि हम सिर्फ copper wire use नहीं करते हैं, हम तो, yes sir, use fiber also, हम तो wifi भी use करते हैं, हम fiber भी use करते है लेकिन अभी तो हमारी सिर्फ शुरूआत है, तो मैंने सोचा कि वे लोगों को सिर्फ copper के wire में भी बताया जाए, लेकिन जैसे जैसे हम बात करेंगे, वैसे वैसे हम wifi की बात भी करेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा कि यार मैंने आज तक अपने laptop में क systems develop हो रहे थे, तब सारा का सारा wire की उपर ही जा रहा था, लेकिन कुछ लोगों ने इस technology का विकास किया, आप जो comparison कर रहे हैं, वो 1970 का comparison 2020 से कर रहे हैं, या 2023 से कर रहे हैं, इन 1970 और 2023 के बीच में लगबग 50 साल का difference है, 50 years, तो ऐसा तो होई नहीं सकता, कि जो हमने 1970 में बना द आमीन आस्मान का फरका है, पहले wire था, सिद कॉपर की wire, उसके बाद फिर हमने ये भी सीखा, कि हम light के थुरू भी 1s and 0s को भेज सकते हैं, फिर किसी ने बोला, कि जैसे हम sound को air में भेज सकते हैं, वैसे हम आपके 1s and 0s को भी air में भेज देंगे, जिसका नाम आया Wi-Fi, तो ह हम ये सब पढ़ेंगे, दीरे-दीरे पढ़ेंगे, ठीक है, मैं बस लोगों को overburden नहीं करना चाहता, पढ़ाई अच्छी लगनी चाहिए, पढ़ाई होते हुए, अगर माथे पे शिकन आ रही है, पढ़ाई करते हुए, हमेशा दिमाग शान्त और अच्छा लगना चाहि कि यार कुछ बढ़िया बढ़ रहे हैं, तो धीरे-दीरे डालेंगे, दीरे-दीरे प्रेशर डालेंगे, लेकिन ये तया है कि आप जब भी इस क्लास में बैठे होंगे, तो आपके माथे के ऊपर वो शिकन नहीं आएगी कि यार पता नहीं क्या पढ़ रहो, ठीक है, इसल ये हम बहुत धीरे-धीरे बढ़ेंगे, इसलिए जो टाइम लिया हुआ है, वो इस कोर्स का 4-6 महीन है, येकीन करो कि अगर मेर को ये कम्पीट ही करना हो, तो मैं सारी की सारी चीज़े सिर्फ एक महीने में कम्पीट कर सकता हूं जल्दी यल्दी, लेकिन फायदा कुछ न पास हो रहा है, जीरो हो तो करन नहीं पास हो रहा है, आपने एक कुछ बना लिया, Mr. Ajay जी ने, अब एक्च्वल में कैसे होता है, वो हम थोड़ा बहुत देख सकते हैं, लेकिन ये लेक्रिकल साइंस का टॉपिक जादा है, लेकिन हां, वोल्टेज अगर कभी गई है, पा इस तरह से जाएगा, अब आप सोच कर देखिए, कि शुरू में एक सेकिंड के अंदर, या एक सेकिंड में मान लेते हैं, कि एक सेकिंड में पहला ये ऊपर का वोल्टेज गया है, मतलब कुछ गया है यहां पर, तो मैंने मान लिया कि ये 1 है, अगर कुछ नहीं गया है तो यह जीरो, देन अगले सेकिंड में 1 आया, फिर अगले सेकिंड में 0 और अगले सेकिंड में 1 या जो बार गया है, हम ऐसा कुछ coding कर सकते हैं, हम ऐसा कुछ कर सकते हैं कि वायर की उपर अगर में वोल्टेज भेज रहा हूं, तो वो 1 है वरना 0 है, और होता भी ऐसा है, काहल समझ मैं है? यस सर्व इनकेस हम कुछ भेज रहे रहे तो जीरो भी कंसिडर करेगा क्या? हाँ क्योंकि कंप्यूटर को दो ही चीज़ समझ में आती है और ये चाहिए भी है? ये बहुत इंटरस्टिंग चीज़ और आपने बहुत इंटरस्टिंग चीज़ पूछी भी है, तब भी बेसिकली दूसरे कंप्यूटर को लग सकता है जीरो है, तो इसमें इसका जो सीक्वेंस है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करेगा, और अगर मैं स लगें, तो यकीन किए ये दस घंटे से भी काम है, तो आप ये बहुत अच्छी चीज़ है राहूल कि आप इसके बारे में सोच रहे हैं, लेकिन अगर आप क्यूरियस हैं इसके बारे में बहुत जादा, तो आप प्लीज इसके बारे में खुद से पढ़ने कुशिश कीज क्योंकि अगर मैं इसको पढ़ाना शुरू करूंगा, तो इसलिए मैं मोटे मोटे तोर पर आपको बता रहा हूं कि आपको ये पता होना चाहिए कि वायर के उपर 1s and 0s लगबख करेंट की फॉर्म में जा रहे हैं, और वो कैसे जा रहे हैं, इसमें किसी बंदे ने काफी ज़्यादा काम किया होगा इस पर, में भी किसी बंदे की 5 साल या 10 साल की मेहनत होगी, कि जिसने लिखा होगा कि 1s and 0s, अब ऐसा तो है नहीं, कि वो सिर्फ आपको 2 या 3 मेंट में ही समझ में आ जाएगा, बट मोटे मोटे तोर पर आपको इस समझ में आ जाना चाहिए कि बिट्स नहीं फ्लो कर रहे हैं, करेंट फ्लो कर रहा है, वोल्टेज फ्लो कर रही है, अब वो कैसे कर रहा है, अगर आप रियल में क्यूरियस हैं इस बात को जानने के लिए, तो आपको थोड़ी सी मेहनत खुद से करनी पड़ेगी, आप जाएए इंटरनेट पर, सेम कुशन मिलते हैं, क्योंकि आपको लगता है कि यार, अब ये कैसे जा रहा होगा, आप क्यूरियस होगें सोचने में, तो वहां पर तो एक पूरा का पूरा सब्जेक्ट एलेक्रिकल साइंस का, कि वह ये अलेक्रिकल साइंस में बढ़ाएंगे आपको, लेकिन इस कोर्स थो क्योंकि सोच कर देखो, हफते में सिफ्टीन क्लासे हैं, फिफ्टीन कंटे हैं, जिसमें आपको ध्यान देना है, बाकी की टाइम करना ही किया है, ये जो क्यूरियस कोस्टें आ रहे हैं दिवांग में, इसको पूरा करो, देखो इसको, ठीक है, इसके अलावा कोई और इसके अलावा मेरे ख्याल से और किसी को डाउट नहीं है, तो हम चलते हैं अपने शांदार एक्जामपल पर, और ये पिक्चर आप याद रखना, ठीक है, जब आप चार से छे महिने बाद भी इस पिक्चर को देखोगे, तो भई ये complete networking आपको सिखाएगा, आपको अभी ये लगेगा, कि यार ये तो हमें postman बना करी छोड़ेगा, वो नहीं है, एम computer networking को ही समझना है, तो हुआ क्या, हमारे दो पसंद सिदा character यहाँ पर है, एक है Miss Anjali, अपने घर में बैठी हुए, ग्रीन कलर का अच्छा घर है इनका, और फिर हम बात करते हैं, राहुल की, राहुल जी भी अपने घर में बैठे हुए, येलो कलर का घर है, लेकिन अगर मैं आपको बात बताऊं, तो भई, ये जो घर है इनका घर है Bangalore, ठीक है, अब Anjali जी ने सोचा कि भई, क्योंकि दिल्ली और Bangalore के बीच में, अगर आप सिधा-सिधा है, तो जो डिस्टेंस है, वो लगभग, लगभग 2100 km का है, तो भई, ऐसा तो है नहीं, कि अगर अब Anjali सोचें कि मेरे को एक message भेजना है, ये एक letter भ message, तो इन्होंने सोचा, कि मुझे कुछ message पहुंचाना है राहूल को, राहूल है 200 km दूर, और हम एक ऐसे एरा में हैं, कि ना तो हमारे पास mobile phone है, ना हमारे पास internet है, हम तो इस से पहले की बात कर रहे हैं, क्योंकि आप मैंसे कई लोग सोच रहे होंगे, कि यार अगर ऐसा ह तो बहुत फोन उठा और फोन पर बात कर लो, या WhatsApp पे message डाल दो, जो भी करना है, लेकिन हम काफी पहले चले गए हैं, जब ना तो mobile phone होता था, ना फिर हमारे पास ये internet था, तो अब सोच कर देखिए कि उस time पर क्या system होते होंगे, जिनकी वज़ा से हम एक जगा से दूसरी जगा पर message पहुंचा पाएं, तो overall scenario सिर्फ इतना सा है, अंजली को लिखना है एक letter, जो की Bangalore में Mr. Rahul के पास पहुंच जाए, ठीक है, तो अंजली ने क्या किया, एक piece of paper लिखा, लिया, इस piece of paper पर यहाँ पर लिखना शुरू कर दिया है, Hi Mr. Rahul, How are you? और जो भी इनका message है, very very interesting, ठीक है, और बार-बार में terms introduce करता जाओंगा, आप उसको लिखते जाएए कहीं पर, या फिर जब भी आप इस वीडियो को दुबारा देखें, तो भी आप उन terms को लिखते रहेंगे, right, terms बार-बार बोलरों important है, तो problem statement सिर्फ इतना ह कि अंजली को letter पहुचाना है राहूल के पास और उन्होंने इस letter को इस piece of paper पर लिख भी लिए है, ठीक है, लिखने के बाद इन्होंने क्या किया, अब अंजली को सबसे नहीं क्या पता होना चाहिए, अंजली को यह पता होना चाहिए, कि रहूल का पूरा address क्या है, अगर य यह नहीं पता है, तो गडबड है, ठीक है, अंजली को ये भी पता होना चाहिए, कि अगर उसको letter भेजना है, तो क्या भेजना है, obviously उसको पढ़े लेकिता होना चाहिए, और letter पर अपना जो भी वो लिखना चाहती है, वो इसने लिख दिया, ठीक है, अब अंजली ने क्या किया, वो मार्किट में गई, और वहां से एक envelope को पकड़ कर लाई, खरीद कर लाई, इसने क्या किया, इसने इस letter को इस envelope के अंदर डाल दे, अब आप सोच रहे होंगे यार, इतनी छोटी-छोटी चीज़े हैं क्यों बता बार यूज़ करेंगे, अंजली जी ने इस letter को लिया, ठीक है, इसको fold किया, fold करने के बाद इस envelope को open किया, और इस letter को इस envelope के अंदर डाल कर, envelope को कर दिया, बन, maybe gum लगा दिया, कुछ भी लगा दिया, राइट, क्यों किया इन्हों ने अंजली जी ने ऐसा, अंजली जी ने किया, क्योंकि यह letter तो दोनों तरफ से लिखा जा चुका है, अब ऐसा नहीं है, कि मैं इसी पर address भी लिख दूँ, अच्छी चीज यह रहेगी, कि मैं अपने letter को, ताकि कोई और letter पढ़ है भी ना मेरा, मैंने इसको बंद कर दिया, उसको gum से stick कर दिया, अब यह जो मेरा envelope ह मैं इसके उपर address लिख सकती हूं, कि इस envelope को बैंगलॉर जाना है, really, really interesting, तो यह जो मैंने प्रिक्रिया की है, अपने letter को उठाया, और एक ऐसी चीज के अंदर रख दिया, जो की move कर सकती है, अब आप मेरे से बहस कर सकते हैं, move तो letter भी कर सकता था, बिलकुल कर सकता था, ले पहली बात तो उसमें address कहां पर लिखते, right, standard चीज तो यह है कि आप उसको envelope के अंदर डालिए, और envelope पूरा उपर से खा लिए, उस पर address लिख दीजिए, right, तभी तो जो postal office system है, वो देखेगा, वरना postal office system को इस letter में डूड़ना पड़ता कि address कहां पर है, right, तो standard तरीका यही है, मैंने एक word यूज किया है, standard तरीका, right, यह याद कर लीजिए, पहली जो term यूज कर रहे है, वो standard है, standard का मतलब कुछ ऐसा, जो सभी को पता है, कुछ ऐसा, जिसके बिना बात नहीं मनेगी, वो हर जगे standard ही है, right, for example, अगर आप road पर निकले हैं, मान कर देखिए, right, तो road पर आपको signal पर हमेशा red light, green light, and yellow light ही दिखेगी, right, और वो specific order में, आप irrespective of the fact कि आप Delhi में रहते हैं, पंजाब में रहते हैं, बेंगलॉर में रहते हैं, अगर आपको रुकना है, तो भई यह सब के दिमाग में डाल दिया गया है, कि red color की light, light पर आपको रुकना ही और और ज्यादा गाड़ी को भगाने ही कोशिश करते हैं, लेकिन point यह नहीं है, point यह है, कि हम सभी को पता है, यह कि standard बना हुआ है, कि एगर red color की light है, तो हमें उसको रुकना है, right, अच्छा यह standard सिर्फ इंडिया में ही नहीं है, आप कहीं भी चल जाए पूरे world में, सेम च इंजली ने letter लिखतो दिया है, लेकिन अगर उसको भेजना है, तो उसको envelope में डालना पड़ेगा, और envelope के ऊपर address लिखना पड़ेगा, यह एक छोटा था standard है, दूसरा word जो हम use कर रहे हैं, जो आपको हमेशा याद रेना चाहिए, यह जो हम प्रिक्रिया कर रहे हैं, यह ज बड़ा सा खतरनाक लगेगा, कि यार यह क्या है, हमने तो बस letter को उठा के डाल दिया, और इस बंदे ने इसका नाम ही बड़ा खतरनाक सा दे दिया, encapsulation, बड़ यकीन कीजिए, क्या कर सकते हैं, अंगरी जी भाषा ऐसे ही है, उन्होंने इस प्रिक्रिया को नाम दिया, encapsulation, हाना, आपको इस समझ में आना चाहिए, कि encapsulation के पीछे का target क्या था, target यह था, letter नहीं जा सकता है, लेकिन जो चीज जा सकती है, उसके अंदर मैंने अपना letter लिख दिया, तो इसका मतलब मैंने इस letter को envelope के इंदर डाल दिया, और यह जो process किया, मैंने encapsulation किया, ठीक है, जब य message, मुझे नहीं पता कैसे पहुंच गया, बट राहूल के पास यहां पर पहुंच गया, यह yellow color का envelope, sorry green color का बना दिया, तो हुआ क्या, यह जो message है, यह mister राहूल के पास पहुंच गया, यहां पर आ गया, ठीक है, अब राहूल का पास यह कैसे पहुंचा, उसके बारे में तो वो इस envelope को open करेगा, ठीक है, open करने के बाद यह काम की चीज तो अंदर ही है इसके, वो क्या है, जो letter अंजली ने लिखा था इसके लिए, it is as simple as that, तो उसने letter अंदर से बाहर निकाला, अचा अंजली ने क्या किया था, अंजली ने letter को envelope के अंदर डाला था, जिसका नाम है encapsulation राहूल क्या कर रहा है, exactly उल्टा, राहूल envelope को open कर रहा है, और उसके अंदर से letter निकाल रहा है, इस process को जो राहूल ने किया, वो हम बोलते हैं, decapsulation, या छोटी तोर पर हम उसको decap भी बोल देते हैं, इसको incap बोलते हैं, इसको decap बोलते हैं, लेकिन actual में solution आप लगा दी ठीक है, यह दोनों words बहुत ही काम के हैं, अगर मैं इनको बार-बार लिख रहा हूँ, standard हुआ, encapsulation हुआ, decapsulation हुआ, यह हम इतने frequently आपस में use करेंगे, networking को पढ़ते हुए, कि भई, आप, maybe आपको लगे कि यार, यह word बहुत ही काम के हैं, इसलिए हम, हमने पहले terms को जान ल encapsulation हो गया, राहुल ने उसी letter को उस envelope से बाहर निकाला, जब उसको मिल गया, तो वो decapsulation हो गया, अब Mr. Rahul जी इस letter को बड़े आराम से पढ़ सकते हैं, ठीक है, इन दोनों की personal बात, भई, कुछ भी लिखाओ, हमें उससे मतलब नहीं है, हमें मतलब यह है, कि actual मैं, अंजली ने राहुल को message भेजा, encapsulation के process के द्वारा, राहुल ने message को पढ़ा, decapsulation के process के द्वारा, it is as simple as that, अभी कहानी खतम नहीं हुई है, अभी तो बस, it is as good as कि आपने WhatsApp application खोला, और उसके उपर high लिख दिया, और button प्रेस कर दिया, यह सिर्फ इतना हुआ है भी तक, अगर मैं अंजली ने letter को पूरा का पूरा लिखा और उसको एक packet के अंदर बंद कर दिया, that is it, अच्छा, अब एक चीज जो अंजली को पता होनी चीए, वो यह पता होना चीए कि राहुल का address क्या है, और यह जो address होता है, यह बहुत ही ज्यादा logical चीज है, पूरे इंडिया में आप address बता दीजिए, किसी भी बंदे का वो समझ जाएगा कि क्या बात कर रहा है, for example, अगर मैं अपनी बात करूँ, तो मैं Bangalore में 396 के मकान नंबर में रहता हूँ, मान लिजे मेरा जो house नंबर वो है, यह है, जो मेरी society का नाम है, वो मान कर देखिए, वो है prestige city, ठीक है, जो वो है करनाटका में, करनाटका कहां पर है, वो है इंडिया में, हालां कि आप चाहें तो इसके ऊपर भी जा सकते हैं, कि इंडिया कहा है, कोई बोलेगा earth में, earth कहा है, solar system में, solar system कहा है, अपनी galaxy में and so on, लेकिन आप बोलेंगे कि यह यह तो पागली हो गया, इसलिए इसकी ज़्यादा जरुरत नहीं है, क्योंकि message earth के earth में जाते हैं, हो सकता है कि इंडिया से Australia जा रहा हो, या फिर America जा रहा हो, तब आपको country लिखने की भी जरुरत है, लेकिन अगर हम अपने country के अंदर की system की बात करें, तो impact हमें इंडिया भी लिखने की जरुरत नहीं है, हमें पता है कि Vishnu जो रहता है करनाटका में, करनाटका is a state in India, state के अंदर एक city है, city के अंदर एक छोटी सी जगह है सरजापूर, उसमें एक society है, और basically society के अंदर यह है, तो आप ये मानिये कि जो मैंने लिखाए address, ये ऐसे ही कुछ नहीं लिख दिया है, इसका एक meaning है, इसका एक logical meaning है, जिसको सभी के सभी लोग समझ सकते हैं, वट, क्योंकि हम ये बचपन से addresses देखते जा रहे हैं, इसलिए आपको लग रहा होगा कि यार, ये क्या बकवास्त बाते कर रहा है, ये तो हमें पता ही है, यकीन कीजिए, हर एक computer का भी, जब हम बात करेंगे, address होगा, लेकिन वो address ऐसा नहीं दिखता होगा, ठीक है, लेकिन address के अंदर एक logic तो होना चाहिए, उस logic के जरिए, कोई भी उस address को के बारे में जान सकता है, समझ सकता है, आप सभी को पता है, similarly, computer का भी एक address होगा, हलांकि वो ऐसा address नहीं होगा, जो हम use करते हैं, लेकिन logic उसके अंदर भी ह होगा, और by the way, computer के अंदर जो address होता है, उसको हम, या computer का जो address होता है, उसको हम IP address बोलते हैं, okay, IP address, अभी क्यों बोला, हमने अपने address को तो normal address बोल दिया, computer के address को IP address क्यों बोला, ये बाद आपको समझ में आएगी बाद में, लेकिन आप याद कर लीजे, मेरे ख्याल से यह पर जितने भी लोग होंगे, उन्होंने कभी ना कभी तो ये सुने ही होगा, कि वह IP address क्या है, या फिर IP address के बारे में थोड़ा सा सुना होगा, अगर आप movies देखते हैं, picture देखते हैं, तो उसमें भी कभी ना कभी कोई बोल देता है, कि अगर हमें देखना है कि message कहां से आय तो हमें पता करना पड़ेगा उस computer का IP address क्या है, ये सुना होगा आपने, बस सुना है तो मेरे लिए इतना काफी, बट आपको ये बता दूं कि जैसे हमारा address होता है, जितना address हमारा logical होता है, उतना ही computer का भी address logical होता है, it is as simple as that, ठीक है, अब आगे की बात करते हैं, अंजली ने क्या लिखा, अंजली ने मान कर देखिए, अब यही वाला जो address है, ये राहूल का भी address है, मान कर देखिए, ठीक है, तो अंजली ने ये पूरा का पूरा address लिख दिया, इस envelope पर, और अपनी car को उठाया, हो सकता है कि इनके घर के बहुती पास हो, क्या बहुती पास हो, ये वाला red color का box, जिसमें generally आप जाकर डाल देते हैं, तो ये पैदल भी जा सकती थी, अच्छा मैं छोटी छोटी बातों का इसलिए जोड देकर बता रहा हूं, कि भाईया, it is very very important, right, क्योंकि आपको ये सारी चीज़ा यहां पर समझ में आ जाएंगी, लेकिन जैसे ही मैं कंप्यूटर से रिप्लेस कर दूँगा, आप बोलोगे यार मश्किल हो गया, ठीक है, लेकिन फिर से बोल रहा हूं कि आपने छोटी छोटी बातों पर मैं इतना भी बोल रहा हूं, letter लिखा, envelope को open किया, वापस से रखा, ये सब कुछ हम देखेंगे, computer ऐसे ही कर रहा होगा तो ऐसा possible हो सकता है कि जो red color का box है, जिसके अंदर आप letter जाकर डालते हैं, ये अंजली की घर से maybe एक किलोमेटर दूर है, और अंजली ने अपनी car उठाई, इसके लिए आप बोलेंगे कि एक किलोमेटर के लिए car कोन उठाता है, maybe it's preference या personal choice, अंजली ने किया ऐसा, car में होगे कि यार, ये तो इस पूरी दुनिया में, जिस नहीं postal office service use की है, नहीं कि सभी को इस बात का ग्यान होता है, right, हलांकि आजकल की जो generation है, शायद उसको पता ना हो, क्योंकि उन्होंने कभी letters नहीं बेज़िये हैं, लेकिन फिर भी इतना ग्यान तो होता ही है, कि अगर मे ये observe किया है, आसपास, ठीक है, जो computer system लोग बना रहे थे, वो भी हमारे जैसे humans ही हैं, उन्होंने भी कुछ essay किया है, ठीक है, अब यहां के बाद अंजली की responsibility खतम हो जाती है, इसके बाद भी letter का क्या हो रहा है, अंजली को कोई भी idea नहीं है, इसके बारे में, ठीक है, letter जो है, इस box में बंद हो गया, और अंजली का काम हो गया, खतम, लेकिन यकीन कीजिए, एक ऐसा system है, जिसको हम postal office system बोलते हैं, उसका काम यहां से अब शुरू होता है, उसमें, मान कर देखिए कि हम दिल्ली में हैं, और दिल्ली में एक postal office service है, या grant post office है, जिसको GPO भी बोल है, और यहां पर इस system के अंदर हजारों लोग काम करते हैं, उसमें से एक बंदा ऐसा होगा, जिसकी duty सिर्फ इतनी सी है, कि भाई, हम तुमें क्या देने वाले हैं, हम तुमें एक truck दे देंगे, और आपको क्या करना है, शहर में, जहां पर अंजली रहती है, मान कर बंदे का काम यही है, कि अपना truck लेकर जाएगा, और शहादरा के अंदर जितने भी red boxes होंगे, उनके अंदर जितने भी letters होंगे, मैं एक letter की बात नहीं कर रहा हूं, क्योंकि ऐसा नहीं है कि अंजली letter भेज रही है, दिल्ली में बहुत सारे लोग होंगे, ऐसा ही computer से case में भी होगा, जरूरी नहीं है, एक ही computer बेज रहा है, हजारों computer एक साथ message भेज सकते हैं, तो इस बंदे का काम तो सिर्फ इतना सा ही है, कि इसको अपना truck उठाना है, इन सारे red boxes की चाबी लेनी है, और वहाँ पर जाकर इन red boxes को open करना है, सारे के सारे letters बहार निकालने है, उनक को रखना है अपने truck के अंदर और ले आना है इस building में, ठीक है, यह पहला काम है जो आपका postal office system कर रहा है, अचा system का क्या मतलब है, system कुछ ऐसा होता है, जिसमें सब को अपना अपना काम पता होता है, ठीक है, for example, इस बंदे को अब वो काम करे या ना करे या उसकी मर्दी है, या उसके nature पर जाता है, लेकिन भाईया, यह जो job कर रहा है, grand post office में, जिसको एक truck मिला हुआ है, इसको यह क्या करते हैं, साथ में एक बड़ा सा task की list देते हैं, ठीक है, कि भाईया, यह आपकी task है, आपको की उठानी है, आपको truck उठाना है, और आपको शहादरे में जाकर जितने भी red boxes हैं, वो सारे के अंदर से letters इखटा करके लाने हैं, यह इसकी job है, अचा अगर यह इनसान नहीं आता है, इसकी जगे पर कोई नया इनसान आ जाता है, तो वो भी क्या करेगा, वो भी जाकर अपनी job responsibilities को पढ़ेगा, और उसको पता लगा कि यार में कुछा भी ट्रक उटाना है और जाकर शादरा से सारी के सारे boxes से collect करना है, तो यह मैंने क्या बना दिया, यह मैंने एक ऐसा document बना दिया, एक ऐसा paper बना दिया, जिसको पढ़कर कोई भी इंसान समझ सकता है कि इसकी duty क्या है, और हम जो बात कर रहे हैं, वो post office system की बात कर रहे हैं, इस post office system में लगबक सभी लोगों को पता है कि उनकी job किया है, यह पढ़ाना है, यह अभी तक कुछ जादा खीचते हैं, यह की topic के एक दूसरे को message कैसे भीचे है, यह तक हो ही है, ठीक है, जादा तो खीचती है, लेकिन यह important है, ठीक है, लेकिन यह सही feedback था, जो अभी मिला है, ल स्पुराइब किसी के लिए ना तो बढ़ाने वाला हूं या ना कम करने वाला हूं, उसका reason chỉ इतना सा है, कि भहिया, अगर मैने अभी आगे का पढ़ाना आपको शुरू कर दिया, तो आपके माते पर वही वाली शिकना आजाएगी, इच, पढ़ने में मजा नहां नहां एं प्लीज बी उन Venables प्लीस जी प्लीज लुभाइए वर्फिकन घर एक पडिम के जए परट रहाँ है हाँ जी अंजी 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 that's ok तो मैं overall सिर्फ यही बोलना का रहा हूं कि लोग कफी हैं अलग-अलग background इसमें लोग हैं ठीक है तो पढ़ाई तो ऐसे ही होगी, लेकिन ये तहा है कि आपको इसका जो use है, वो अगले चार classes में जाके समझ में आने वाला है, ठीक है, अगली 20 classes यहां पर बन चुकी है, मेरे को पता है कि भई कैसे बढ़ाना है, so do not worry, आपको सिर्फ बैठ के अगर बोर हो रहे हैं थोड़ा स तो भई, खुली जे, that's okay, बोर होना भी कभी-कभी बनता है, लेकिन ये समझ में आना जरूरी है, overall बस मैं इतना कहना चाहता हूँ यहां पर, कि भई ये जो postal office service के जो बंदे हैं, इन सभी को अपनी duty पता है, और किसी ना किसी बंदे ने यहां पर हर एक, हर एक बंदे के ल GPU में, यहां पर और भी लोग होंगे, 25-30 लोग, या मेभी 50-100 लोग, जिनका काम सिर्फ इतना सा होगा, कि यह जो लेटर ये बंदा ट्रक में रखकर लाया है, उनको sort करें, ठीक है, एक और time introduce कर रहा हूँ, number 5, sorting, sort का मतलब सिर्फ इतना सा होता है, कि भई, जरूरी तो नह है, कि सिर्फ अंजली काई लेटर होगा, ऐसा भी हो सकता है, कुछ लेटर जाना चाहते होंगे, रजस्थान, कुछ कश्मीर, कुछ कहीं और, तो यह जो 25-30 बंदे हैं, यह सिर्फ सारी लेटर पर देख रहे हैं, address, और उनको बोलते हैं कि बैंगलॉर वाला जो है, उसको ह हम basically एक folder में डाल देते हैं, radicular की folder में, अगर किसी letter को पहुंचना है, रजस्थान, तो वह जाएगा दूसरे folder में, and so on, ठीक है, तो sorting भी हो गई, means 25-30 लोगों का आम सिर्फ इत नहीं था, letters को देखें, कहा जाना है, और उसके हिसाब से उसको एक box में डाल दें, लेकिन क्य आप सोच कर देखी कि काम यहीं पर खत्म हो गया, नहीं जी, अभी तो काम खत्म नहीं हुआ है, यहां पर, होगा क्या, अब यह जो red color का box है, जिसमें सारे के सारे letter बैंगलॉर जाना चाहा रहे हैं, grant post office के लोगों ने क्या किया हुआ है, क्योंकि distance बहुत ज़्यादा है, फिर इंडिया से बात की हुई है, कि भहिया, हमारे हजारो letters हैं, जो बैंगलॉर जाना चाहते हैं, हम आपको एक डिबबा देंगे, right, और उस डिबबे में रखकर, आपको, basically जो भी डिबे में, जितने भी आपके letters लखे हुएं, आप please अपने airplane से उसको भेज कर, हमारे बै बैंगलॉर में भी ऐसा ही एक office है, बहुत बड़ा एक office है, right, जहां पर एक बंदा होगा, जिसका काम सिर्फ यह है कि airport जाओ, और यह जो plane में डिबबा है, उसको उठा कर लाओ, जो कि यहां पर आ जाएगा, अब यह बात है, कि बैंगलॉर में जितने भी letters पहुँचे हों यहां पर भी काफी लोग काम करते हैं, और यहां पर एक बंदा ऐसा भी काम करता है, जिसको आप जानते हैं, जिसका नाम है postman, ठीक है, इस postman को बैंगलॉर के specific area के बारे में पूरी knowledge है, हालां कि बैंगलॉर बहुत बड़ा है, right, लेकिन इसको पता है कि यह जो के बारे में काफी information है, तो basically इसने देखा कि सर्जापुर का letter एक box में रखा हुआ है, और होगा यहां पर भी ऐसा, कि सर्जापुर वाले जाने वालों को अलग box में रख दिया जाएगा, बैंगलॉर में white field जाने वालों को अलग box में रख दिया जाएगा, तो यह जो बंद सर्जापुर में भाईया, क्या हुआ, राहुल का घर मिला और राहुल को उसने यह letter deliver कर दिया, ठीक है, आचा यह सारी की सारी चीज़ें अब आपको याद रखनी है, कौन सी, कि जब letter बैंगलॉर से दिल्ली से बैंगलॉर जा रहा था, तो basically हमें एक और system की help लेनी पड़ और उस system का नाम था airline system, ठीक है, इसका मतलब आप देखिए, कितने systems आपस में मिलके काम कर रहे हैं, और यही बात जब मैं आपको computer की terms में सिखाऊंगा, तो आजकल के जो season network engineers भी है, season network engineers का मतलब है, जो 3 या 4 या 5 साल इस industry में गुजार चुके हुए, अगर मैं, आपको अग बहुत सारे लोगों को clear नहीं है, ठीक है, और आप यकीन नहीं करेंगे, कि यह जो आपका course है, यह तो हमने शुरुवाती लोगों के लिए बना हुआ है, जिनको कुछ नहीं आता, लेकिन exactly same चीज से मैंने कल उन लोगों को समझाया है, एक most important concept, जिनको 15 साल का experience है, same example से, अ कुछ अलग है या फिर हम slow जा रहे हैं, please be with me, आपको 4 या 5 classes के बाद जब पूरी picture complete होगी, जब समझ में आएगा, right, तो overall मैंने क्या करा, मैंने letter पर लिखा था address, अच्छा यह जो address लिखा है, यह किसका address था, राउल का address था, यह वो था जहां पर मेरे letter को पहुँचना है, ऐसे address को हम बोलते है, destination address, क्योंकि वो अपनी destination पर पहुँचना चाहता है, it is as simple as that, ठीक है, तो एक और time आईए, number 6, destination address, ठीक है, एक और time में या पर include करना चाहता हूँ, अब मान कर देखिए, आपका letter जो है, वो यहाँ पर पहुँच गया, कहाँ पर Bangalore में, अंजली का letter, अब राहुल जी, वहाँ पर रहते ही नहीं है, या गडबड हो गई अंजली से, भई राहुल ने Bangalore को छोड़कर है, हैधराबाद में रहना शुरू कर दिया है, मान लीजी, और अंजली को इस बात की knowledge नहीं है, अगर ऐसा है, तो क्या होगा इस letter का, तो भई इसलिए क्य लगेगा, जब वो इस envelope को देखेगा, तो उसको फोरण समझ में आ जाएगा, कि भईया ये जो letter है, ये अंजली में भेजा है, एक तो ये फायदा है, और दूसरा फायदा इसका ये भी है, कि अगर ये letter पहुँच ही नहीं पाया, अगर राहुल रहते ही नहीं है, तो ये जो Mr. Postman है, ये बोलेगा कि यार ये letter नहीं पहुच पाया है, तो मुझे इसको वापस, जिसने इसको भेजा है, उसको वापस कर देना चाहिए, तो अभी letter वापस आएगा, Bangalore से वापस जली, क्यों आप आया है, क्योंकि इसमें अंजली ने अपना address भी लिखा था, अंज जिसके लिए लिखा है, वो हो गया destination address, ये जो साथ terms है, प्लीज आप इसको अपने दिमाग में रखना, क्योंकि जब हम यही concept computer से समझ रहे होंगे, तो ये बहुत ज्यादा important रहने वाले हैं, ठीक है, अब मैं देख भा रहा हूँ कि लोगों के questions आगे है, Mr. Vivek जी, अपना related to encapsulation and decapsulation, so I was reading OSR model yesterday, so I just had a question that like encapsulation start from layer 7, right, and decapsulation happens from layer 1, so is that right? आप ये बिलको सही पढ़ा है आपने, लेकिन आप आगे की बात पूछ रहे हैं, आप मेरको दो या तीन classes का time देजिए, ये वाला question खुद बे खुद क्लियर हो जाएगा, लेकिन जो आपने पढ़ा है, वो बिलको सही पढ़ा है, okay, thank you so much for the confirmation, sir. Okay, you are welcome, अब बात करते हैं Mr. Khubayb की, Khubayb जी प्लीज आप अपना question पूछिए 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 मेरा question भी सेम है, I have gone through this OSM model, but I, sir, आपने analogies दी है, मैं sir, बोलना चाहता हूँ कि, मैं उसको ठीक से लिए रहा हूँ, जैसे आपने बुल सही समझ रहे हैं, यह जो standard, यह भी मैंने आपको बोला था कि यह जो standard है, बाद में यह हैं क्या, आप जरा सोच कर देखिए, यही तो आपके rules है, right, वही, sir, वह हमारे RFCs बन जाते हैं, यह आपकी protocols बन जाती है, protocols भी rule है, for example, OSPF की बात करें, right, OSPF is a protocol, right, जिसमें rules हैं कुछ, अच्छा, OSPF कैसे बनेगा, सारे के सारे लोग कैसे बनाएंगे, उसके लिए इनोंने में document लिख दिया है, जिसको हम standard बोलते हैं, ठीक है, जो document में rules लिखे हुए हैं, वो हो गई हमारी protocol, और जो document हो गया, वो हो गया हमारे standard, जो कि आप RFC के बात कर रहे हैं, तो मे अभी तो बहुत confusion हो रहा था, इससे बहुत क्लियर हो रहा है, हाँ, यह, मैं वही बोल रहा हूँ कि, जो seasoned network engineer भी है, जिनको 5-5 साल का experience है, दिकत यह है कि fundamentals clear नहीं है, fundamentals इसले clear नहीं है, क्योंकि उन्होंने यह कभी नहीं सोचा, कि system बना कैसे होगा, हम तो postal office को भी पूरा सम तो इसको कितना deep में समझाएंगे, ठीक है, basic mechanism तो यहीं है, basic mechanism बिलकुल यहीं है, आपने यह बात, मैं एक जीज नहीं गयाट पका रहा हूँ, जैसे आपने वह, aeroplane के example बोली, वह transport layer की बात हो, नहीं, aeroplane की example जो ली है, वह different system की बात हो रही है, क्योंकि आप मैं से आगे आने वाले time में, जब मैं आपको बोलूँगा कि एक computer का एक address नहीं होता है, दो-दो address होते हैं, तो आप बहुत confused हो जाओगे, वह जो आ रहे हैं, वह जब मैंको लगता है कि जब आप पंदर, शायद बारवी classes के बाद देखेंगे, तब वो clear होगा, देखिए वह जो computer networking है, यह बहुत बड़ा subject है, ठीक है, इसलिए बहुत जरूरी है, इसको तसली से, सलीके से, धीरे-धीरे पड़ा जाए, और ऐसा possible हो सकता है कि आपके दिमाग में अभी जो question आए, वो मैं cover करूं, लेकिन पंदरवी class में करूं, तो आप बस अपने आपको hold your horses बोलते हैं इसको, आपको जितना बताया जा रहा है, इस class में अगर वो समझ में आ गया है, तो मेरा काम more than निर्फ तरीके से पूरा हो गया है, और जब आप 10 यह बारा classes ले चुके होंगे, तो आपको बहुत बड़ी picture clear हो रही होगी, ठीक है, but thank you so much for your questions, आगे की बात करते है, Mr. Shivam Tiwari जी ने वो किया था कि अंजली और रहूल मतलब पास में, जब आपने जो scenario बनाया था, तो उसमें क्या था, sir, कि वो एक उसरे से बात कर सकते है, sound waves के थूरू जिसमें air medium था, तो यहां sir, जो हम aeroplane का example ली है, क्या यह वही medium को represent कर रहा है? बिल्कुल, you got it correct, Shivam Ji, आप bang on target पहें, आपने यह सही समझा, तो इसका मतलब अलग-अलग medium होंगे, जब हमारा message एक जगा से दूसरी जगा पर जाएगा, और जिन लोगों को थोड़ा बहुत ग्यान है, आगे की बारे में बता दूँ, यह अलग-अलग medium आपका ethernet हो सकता ह फ्रेम रिले हो सकता है, यह सब हम बढ़ेंगे बात में, तो बहुत इंटरस्टिंग है, लेकिन आपने जो यह मिलाया है इन चीजों को वह बैंग-on target है, Shivam Ji, इसके अलाबा, विबेग जी आपने question पूछ लिया या पिर I think नहीं पूछा है, तो I have asked the question, मतलब मेरे दिमार म मैं विसे यह रहता कि Aeroplane के जो आपने example दिया, is it the air medium, so I was right on that, so this will be the wireless signals, right? नहीं, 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 चलो, फिर से बोलता हूं, hold your horses, आएंगे इस पर, यह wireless नहीं है, यह कुछ और है, system है यह एक, ठीक है, जो कि आपको अगर अलग-अलग network देखने को मिलेंगे, like Ethernet का network, जिसमें आप green color की cable लगाते हैं, serial cable, जिसमें आप तो मेरा कहने का मतलब यह है, कि train system भी हो सकता था, यहां पर, plane की जगह, right, point यह नहीं, point यह है, कि एक system, जो कि आपका post office system है, उसको अपना काम करने के लिए, उसको अपने envelope भेजने के लिए, दूसरे systems की help लेनी पड़ती है, ठीक है, फिस point यह है, इसको बताने का, anybody else, अगर किसी के, I think, Miss Anju जी ह हांजी, थोड़ा सा तेज बोलिए, प्लीज, इस medium को हम types of transport भी बोल सकते हैं, like, यह airplane type of transport ही हो गया, इसमें हम इसको trains भी use कर सकते हैं, या bus, कुछ भी हो सकते हैं, बिल्कुल, बिल्कुल, you are bank on target, बिल्कुल यही है, और आप प्लीज इसको याद रखे, क्योंकि इस से one of the most complex चीज जो है, वो समझेंगे हैं, जो लोगों को लगती है, और अगर आपको यह समझ में आ गई है, तो आपने 90% इस complex चीज को समझ लिए, और मैं आपको अभी बतायता हूं, कि उसका topic का नाम है, why do we use Mac address, if we already have IP address, पूरी internet पर इसका answer लिखा हुआ है, लेकिन बहुत satisfactory answer नह या मैंने जब 100 लोगों के interview लिए, लगबग मैं एक question जरूर पूछता हूं कि हमें Mac address क्यों चाहिए, जब हमारे पास IP address, address is address, हम भई human है, हमारे पास एक address है, तो computer science में में दो-दो address की क्यों जरूरत है, तो 100 मैं से सिर्फ एक बंदा होता है, और मैं उनकी बात कर रहा हूं जो इनको 10-10 साल का experience है, जिसने मेरे को इस सवाल का ठीक से जवाब दिया है, अगर आपको पढ़ना है, तो please पढ़िए, इसके लिए मैंने वीडियो बना के अलरी डाल दिया है, बट इसका जो answer है, वो एक घंटे में मिलेगा आपको, ऐसे नहीं, history जाननी पड़ेगी, तो मैं यही बोल रहा हूं, और यह most basic question है computer science का, यह network engineering का, और सिर्फ 100 में से एक को पता है, इसका मतलब सिर्फ इतना सा है, कि लोगों के जो fundamentals हैं, जो basics हैं, वो ठीक नहीं है, और हमें तो वही सिर्फ fundamentals और basics ही ठीक करने हैं, अगर आपकी यह जो नीव है, यह strong बन गई, तो इस strong होनी चाहिए, अंजु जी, आपकी जर्नलोजी है, जो आपने सोचा है, वो बिलकुल सही है, अलग-अलग systems हैं, यह सब, anybody else, किसी के दिमाग में कुछ और भी question है, I think we all are good now, ठीक है, अचा question नहीं, Mr. Vikaas जी, कहिए, आगे बढ़ी है, Sir, good morning, Mr. Vikaas, मेरा question था, वहाँ पर एरोप्लेण system है, लेकिन पर तो ट्रेन system है, लेकिन हम एरोप्लेण system ले लिया है, क्यों ट्रेन system क्यों ले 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 बिलकुल ले सकते हैं, मैंने तो भई, अगर आप मैंने ट्रेन लिया होता, तो आपने यह पूछा होता, कि यह आर के लिए बना देता हूं, कि दिल्ली से बेंगलॉर तो इन्होंने प्लेन system ले लिया, मेभी दिल्ली से इंदौर जाना है इनको, तो इन्होंने ट्रेन system लिया हुआ है, मेभी दिल्ली से अगर इनको जैपूर जाना है, तो इन्होंने ट्रक भी लिया हुआ है, तो यह जो ए इन के द्वारा भेज रहे हैं, कुछ को ट्रक के द्वारा भेज रहे हैं, बाद में आप ये सोचिए कि ये जो बंदा है, अपना जो पोस्ट मैन है, ये तो अपनी साइकल ही यूज करा हुआ है, राइट, साइकल से लेके जाता है, as simple as that, ठीक है? हमारे पर डिपेंड करते हैं कि हमने यूज कौन सो मेडियू करते हैं, बेसिकली आप पर या उस सिस्टम पर डिपेंड करता है कि उसके पास पैसे कितने खर्च करने के लिए, राइट, एरलाइन यूज करना is not a simple thing, ठीक है, इसलिए इसको profitable भी रहना पड़ेगा, इस सिस्ट है जो, इसको shortlisting में कह सकते हैं न सर, हाँ, shortlist कह सकते हैं, आप आपके पास इतने सारे letter है, उसको shortlist कर लिए, आपने कि यह letter यहां जाना है तो उसको इसको डिपे में डाल दी, इसको sorting भी बोलते हैं, एक्चल में, जैसे for example, आपको बोले जाता है यह 3, 6, 1, 11, इन नमबर क आपको बढ़ते हुए क्रम में लिखना है, मान लिजिए, ascending order में, तो आप क्या बोलोगे, पहले 1 लिख लिए, 3, 6, 11, यह एक तरह की sorting हो गई, आपने जो numbers से उनको sort कर लिया, एक particular arrangement में, उस arrangement का नाम क्या है, increasing order, या बढ़ता हुआ क्रम, ठीक है, वैसे ही, हमारे जो post office के लोग हैं, यह sort करेंगे in letters का, ताकि उनको एक order में रख दिया जाए, ताकि उनकी अलग-लग डब्बे बना दिये जाए, वरना aeroplane खड़ा होगा, और आप यह सोच रहे होंगे कि आप letters ही decide कर रहे होंगे, कौन सा कहां पर जाना, इससे तो अच्छा यह है, कि आप sort कर लो, एक डिबब बना लो, जिसमें Bangalore वा जाने वाली चीज़े हो, यह सारे के सारे concept important है, फिर से बोल रहा हूँ, anybody else, जिसके पास कोई question हो, I think Vishnu Dhat नहीं है, है hand raise किया हुआ है, शायद हमारे ही कोई student ने join किया हुआ है, हाँ जी, पूछिए, मेगा शायद, मेगा question है रिमाग म सत्यम जी, आप बात कर सकते हैं, हाँ जी, भूलिये, आपकी अवास काफी कट रहे है, सत्यम जी, आप प्लीज रिपीट कीजे, आपको अगर ये समझ में आई है तो, ये समझ में आगए है ठीक से, अभी तक तो आपने जित्ता पढ़ा है, हाँ तो भीया, ऐसे ही रहने वाला है, चीजें हम धीरे-दीरे सीले पढ़ रहे है की concept समझ में आए है, तो इसमें कोई शक वाली बात ही नहीं कि समझ में आ जा I think हम लगबग एक घंटा बीस में दे चुके हैं आज ही class को, कल या basically next week जो class रहेगी वो बहुत ही interesting रहने वाली है, क्योंकि हम इन ही सारे concepts को अब देखने वाले हैं, कि भई, अगर computers बात करेंगे, तो उसमें से कितना वो हमारी daily life की analogy में से लेंगे, ये daily life था, right, postal office system बना ह हुआ है already, तो आप ये खेली जी कि computer science ने इसमें से कितनी चोरी की है, वो देखने वाली बात है, लेकिन ये जो seven terms मैंने आपको बताई है, आप please over the weekend एक एक बार इसको सोच लेना कि ये क्या होते हैं, इनका मतलब क्या होता, for example, standard क्या है, byte क्या है, bit क्या है, encapsulation, decapsulation, IP address, source address, destination, address, आप please इसके बारे में जरूर पुछिए, ठीक है, I think Megha ने hand raise क्या हुआ है, Megha जी please question पूछिए अपना, Megha आप अपने आपको unmute करके question पूछ सकते हैं, Hello sir, जी पूछिए, मेरा question ये था, जो ये IP address होता है, ये email ID होती है, या फिर device के अंदर कोई address होता है, ये email ID नहीं होती है, ठीक है, ये ऐसा ही address है, जैसा कि हमने अपना real life में अपना address बनाया हुआ है, बट ये computer का address है, बट ये email ID नहीं है, इसके बारे में ज़्यादा जानकारी आपको शायद अपसे 7 या 8 वी class में मिलेगी, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो भई, अब हम, I think Anju जी का भी question है, Anju जी पूछ चुकी है, आप फिर से पूछना है, I think Bal Krishna जी का question है, Bal Krishna जी पूछिए, Hello sir, good morning, sir, question आपने पूछा था ना, कि मतलब why do we use, when we have a Mac address, why we use a IP address, question क्या था, एक जी पताएंगा, यही था, कि भई, address तो अलएड़ी है, हमारे पास IP address, तो हमें Mac address की जरुरत क्यों पड़ी, या फिर, उल्टा कर लीजिए, Mac address है, तो IP address की जरुरत क्यों पड़ी, हाँ, ना, ठीक है, ठीक है, भई, अब हम करते हैं, नेक्स वीक मिलते हैं, आप से, Hello, जी कहिए, जी बालकिष्ण जी, गोएड, मैं राजु बोल रहता है, हाँ, जी राजु जी, प्लीज गहिए, सर, कोशन, कोशन, कोशन वो कोशन वी नहीं है, सर, बस थोड़ा, थोड़ा, कंसर ने, सर, हाँ, जी कहिए, 7 to 8 बोलाता है, सर, अपने हमार, एट्शली, जी अब है, अब है, मैं क्या करता हूँ, मीटिंग को सॉप कर देता हूँ, और फिर आपके काशन,